टहरौली पुलिस ने भटपुरा के जंगल से बदमाशों की गिरफ्त से दो शिक्षकों को सकुशल किया बरामद। आपको बता दें, टहरौली पुलिस ने लुहरगांव के ग्रामीणों की सूचना पर थाना प्रभारी भीमसेन पौनियां ने जंगल में सर्च अभियान चलाया तो बदमाशों के होश उड़ गए एवं भारी पुलिस बल व ग्रामीणों को देख चारों बदमाश जान बचाकर भागे एवं बदमाशों के कब्जे से दो शिक्षकों को सकुशल बरामद किया, जिसमें आशीष बर्धन चतुर्वेदी निवासी जिला निवाड़ी एवं संदीप कुमार रिछारिया ग्राम सिजाना थाना सकरार दोनों एक साथ सुबह पढ़ाने के लिए निकले तभी जेरोन रोड मढ़िया से नकाबपोश चार से पांच बदमाशों ने चार पहिया गाड़ी से पकड़कर उनके पास से लगभग तीन लाख पचास हजार के सोने के आभूषण एवं पैसों की लूट कर टहरौली थाना क्षेत्र के भटपुरा के जंगल में बंधक बनाए हुए थे, जिन्हें सुरक्षित बरामद किया गया। इस मौके पर एसआई आशीष कांस्टेबल अमित तिवारी, कृष्णकुमार राना, सूर्यांश दीक्षित, रोहित वाजपेयी एवं सैकड़ों की संख्या में ग्रामीणों के सहयोग से टहरौली पुलिस के हाथ एक बड़ी सफलता लगी। वहीं दोनों शिक्षकों को पृथ्वीपुर पुलिस को सुपुर्द किया गया है।
थानाध्यक्ष टहरौली को इस सूचना दी थी कि लाल कलर की गाड़ी में कुछ बदमाश दो लोगों को अपहरण करके लेके जा रहे हैं और उनके साथ मारपीट कर रहे हैं। इस सूचना पर तत्काल थानाध्यक्ष टहरौली और अगल बगल की जो थाने की फोर्स है, वहाँ मौके पर पहुँची और बदमाशों का पीछा करना शुरू किया। और ये सूचना पर कुछ अगल बगल के गाँव के ग्रामीण भी वहाँ पहुँच गए थे। और जब पुलिस ने वहाँ दबाव बनाया तो बदमाशों ने जो दोनों अपहृत थे उनको छोड़ दिया। जब उनको पकड़ के उनसे पूछताछ की गई तो एक ने अपना अपना नाम आशीष वर्धन चतुर्वेदी जो निवाड़ी के रहने वाले हैं और दूसरे ने संदीप कुमार रिछारिया जो सकरार झांसी के रहने वाले हैं। ये दोनों ही ललितपुर में अध्यापक हैं। वहाँ पे पढ़ाने के लिए इनका कहना कि हम निकल रहे थे, उसी बीच में पृथ्वीपुर थाना क्षेत्र जो मध्य प्रदेश में पड़ता है, वहाँ वहाँ से इन दोनों लोगों का कुछ बदमाशों ने मोटरसाइकिल, ये लोग मोटरसाइकिल से जा रहे थे, वो कार से अपने ओवरटेक करके इन इन दोनों का अपहरण करके वहाँ से लेकर के भागे थे। जब इनसे पूछताछ की गई, जब ये सारा घटनाक्रम निकल के आया तो पृथ्वीपुर थानाध्यक्ष को बता दिया गया है। दोनों पीड़ितों को ले गए हैं, उनसे पूछताछ की जा रही है और उनसे पता करने का प्रयास किया जा रहा है कि ये कौन लोग थे और और क्यों ऐसा किया गया उन लोगों के द्वारा। सारे एंगल पर पृथ्वीपुर थानाध्यक्ष और मध्य प्रदेश की पुलिस के द्वारा जांच की जा रही है और पीड़ितों के द्वारा तहरीर लेकर के जो भी वैधानिक कार्रवाई होगी वो मध्य प्रदेश पुलिस के द्वारा की जाएगी। थानाध्यक्ष टहरौली और झांसी पुलिस के द्वारा तत्परता दिखाते हुए अपहृतों को बरामद किया गया है और मध्य प्रदेश पुलिस को सौंप करके अग्रिम वैधानिक कार्रवाई कराई जा रही है।